So after a Samsung Huawei Motorola Apple भी foldable फोन्स के कंपटीशन में दो दो हाथ करने वाला है। तो अभी हमें एक ऐसी अपडेट मिल रही है कि behind the scene Apple company भी काम कर रही है अपने foldable iphone पर। तो जिसमें हमें ना ही जस्ट यहाँ पर iphone का foldable iphone बल्कि मैकबुक भी यहाँ पर foldable डिज़ाइन के साथ मिलने वाली है। इवन यहाँ पर apple की 20.3 inches MacBook which is very near to complete and इसके अलावा सेकंड डिवाइस लॉन्च करेगा apple अपना 17.9 इंचेस का foldable iphone. apple का जो foldable iphone होने वाला है वो एक यूनिक डिज़ाइन के साथ आएगा। तो apple का foldable iPhone outward folding design के साथ आने वाला है। मीनिंग apple यहाँ पर सिमिलर डिज़ाइन यूज़ करने वाला है जो हमें Huawei Mate XS2 में मिला था। According to the Jeff Pu Apple use करने वाला है सिंगल डिस्प्ले जो कि कवर करने वाली है front and back of the device. तो आउटवर्ड फोल्डिंग डिज़ाइन के साथ जो डिस्प्ले हमें मिलेगी iphone में, उसके हमें काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स होने वाले हैं। तो इसमें हमें सबसे बड़ा बेनिफिट तो यही मिलने वाला है कि जो स्क्रीन में आने वाली क्रीज है, जो कि यूजली हमें सभी foldable डिज़ाइन में देने के लिए मिलती है, चाहे वो सैमसंग है चाहे मोटोरोला, वो apple के आईफोन्स में बहुत ही ज़्यादा माइनर रहने वाली है। एंड सेकंड, यहाँ पर apple को आउटर डिस्प्ले यूज नहीं करनी पड़ेगी, तो एक सिंगल डिस्प्ले जो कि main screen and outer display का काम करेगी यहाँ पर, तो जिससे कि apple को डबल स्क्रीन तो यूज नहीं करनी पड़ेगी। तो उससे यहाँ पर कॉन्सिक्वेंस ये निकल के आते हैं जो वेट है वो काफी ज्यादा डिक्रीज होने वाला है apple के foldable डिवाइस में। एंड अगेन यहाँ पर अगर apple कवर डिस्प्ले को यूज नहीं करता तो जो foldable iphone की थिकनेस है वो काफी ज्यादा कम हो जाएगी as compare to the another competitors. तो आउटर डिस्प्ले पर आने वाली कॉस्ट भी यहाँ पर apple को नहीं चुकानी पड़ेगी। बट ऐसा नहीं है गाइज कि यहाँ पर apple एक स्क्रीन यूज करने वाला है तो आउटर डिस्प्ले का जो खर्चा apple बचा लेगा वो कस्टमर की पॉकेट से पूरा करने वाला है। तो लास्ट जो हमें यहाँ पर बेनिफिट मिलने वाला है, जो जब भी हम इस iphone को फोल्ड करेंगे मेन स्क्रीन ही हमारे यहाँ पर आउटर डिस्प्ले में कन्वर्ट हो जाएगी, तो जिसको हम यूज़ कर पाएंगे सेल्फी कैमरा लेने के लिए, जो कि एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा एडवांटेज निकल के आ जाता है जब भी आप यहाँ पर सेल्फी या फिर व्लॉगिंग करने के लिए अपने iphone को यूज़ करोगे। बट गाइस इतने सारे एडवांटेज हैं तो इसका डिसएडवांटेज भी यहाँ पर जरूर निकल के आएगा, क्योंकि अगर आपका iphone fold पोजीशन पर भी है तब भी एक स्क्रीन तो यहाँ पर आउटर डिस्प्ले में रहती रहती है। तो अगर आपका iphone ड्रॉप होता है तो इन केस अगर आपकी आउटर डिस्प्ले डैमेज हो जाती है तो एट the same time आपकी मेन स्क्रीन भी डैमेज हो जाएगी। बट apple यूजर को स्टिल यहाँ पर दो साल की वेट करनी पड़ेगी। According to the Jeff Pu, Apple अपना foldable iphone रेडी कर लेगा इन 2026, बट apple इसको लॉन्च करेगा इन 2027।
तो जिसका साफ यहाँ पर मतलब ये निकल के आ जाता है कि apple यूजर्स को अभी और दो साल वेट करना पड़ेगा for the foldable iPhone. Maybe यहाँ पर तब तक सैमसंग भी अपने फोल्ड को ऑलमोस्ट परफेक्ट बना देगा। Guys let me know in comment box क्या आप इस foldable डिजाइन वाले iphone के लिए एक्साइटेड हो? बट apple यूजर्स के लिए एक अच्छी अपडेट भी आ रही है। ने यहाँ पर क्लियर कर दिया है कि 20.3 इंचेस के साथ आने वाली foldable मैकबुक इसको apple 2025 में इंट्रोड्यूस कर देगा। इसका डिजाइन ऑलमोस्ट सिमिलर होने वाला है जो हमें Lenovo ThinkPad X1 fold में देने के लिए मिला था। तो ये मैकबुक इनवर्ड foldable डिजाइन के साथ आएगा। तो इसके साथ एक वायरलेस कीबोर्ड भी इंट्रोड्यूस करने वाला है apple, जिसको आप स्टोर कर पाओगे इन बिटवीन टू हेवल्स, जो कि यहाँ पर एक काफी नेक्स्ट लेवल की इनोवेशन होने वाली है फॉर दी मैक यूजर्स। तो गाइस ये थी सभी updates regarding iPhone. I hope कि आपको जो वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक जरूर कर देना। चैनल पर नए हो या पुराने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो make sure hit the subscribe button. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Peace out.